अत्याचारी सौतेला बेटा। सोमनाथ इंडिया से बाहर काम करता था। वो कभी कभी इंडिया आता था। उसकी पत्नी का निधन छह महीने पहले हो चुका था। उसका एक बेटा मोहन था, जिसकी उम्र आठ साल थी। सोमनाथ छुट्टियों में घर आया हुआ था। तब उसकी माँ उसे बोलती है, बेटा सोमनाथ, तेरे पीछे से ये बच्चा परेशान रहता है। मैं चाहती हूँ कि तू दूसरी शादी कर ले, जिससे मोहन को भी माँ मिल जाएगी और तुझे भी चिंता नहीं रहेगी अपने बेटे की।
माँ, तुम और काजल तो हो ना मोहन की देखभाल करने के लिए। क्यों उस बेचारे के लिए सौतेली माँ ला रही हो?
देख बेटा, मोहन अब बड़ा हो रहा है, उसे तेरी और माँ दोनों की ज़रूरत है। अब तू तो बाहर नौकरी करने चला जाता है, वो बेचारा यहाँ चुपचाप बैठा रहता है। माँ आ जाएगी तो उसे भी बहुत सारे काम मिल जाएँगे।
माँ, जैसा तुझे ठीक लगे देख ले।
उसके बाद सोमनाथ की माँ सोमनाथ की शादी करा देती है और देवकी मोहन की सौतेली माँ बनकर आ जाती है। देवकी बहुत खुश मिजाज और मेहनती औरत थी, पर मोहन की चाची काजल को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती कि घर में कोई और आकर उस पर हुक्म चलाए और सोमनाथ के वापस जाते ही काजल ने मोहन के कान भरने शुरू कर दिए। मोहन बेटा, इधर आओ, देखो वो जो अभी घर पर आई है तुम्हारी सौतेली माँ है, और सौतेली माँ बहुत खराब होती है, वो बच्चों को मारती है, खाना भी नहीं देती है। इसीलिए तुम्हें जब भी वो मारे पीटे या खाना ना दे तो तुम मेरे पास चले आना। हम्म?
सच चाची, सौतेली माँ ऐसी होती है तो फिर बाबा मेरे लिए सौतेली माँ क्यों लाए?
अब तुम्हारे बाबा को थोड़ी ही पता है कि सौतेली माँ कैसी होती है। वो तुम्हें बहुत डराएगी, बहुत मारेगी भी।
फिर तो वो बहुत गंदी है, मैं उनसे कभी बात नहीं करूँगा।
मोहन जो कि अभी बालक ही था, उसके मन में काजल ने सौतेली माँ के प्रति घृणा भर दी और वो अपनी सौतेली माँ को लेकर अलग अलग बातें सोचने लगा। उसके बाद वो देवकी को बहुत परेशान करने लगा। मोहन, आओ बेटा खाना खा लो।
नहीं खाना मुझे आपके हाथों से खाना, मैं खुद खा सकता हूँ।
ये क्या मोहन, अगर तुम्हें खाना नहीं खाना था तो मत खाते। इस तरह खाना फेंकना गलत बात होती है बेटा।
ये हमारा खाना है, मैं फेंकूं या ना फेंकूं, आपको इससे क्या?
और काजल छुपकर ये बातें सुन रही होती है। वो बड़ी खुश होती है। बड़ी आई थी मेरे पर हुक्म चलाने के लिए। और उधर देवकी की सास। देवकी, बेटा मोहन को थोड़े कड़े शब्दों में समझाओ, वो तुम्हारी बहुत बेइज्जती करता है और आज उसने खाना भी फेंका। ये गलत बात है ना? तुम माँ हो, उसे डांटो। माँ, मोहन अभी छोटा है, मैं उसे प्यार से समझा लूँगी।
मैं जानती हूँ बेटा, तू उससे बहुत प्यार करती है, पर फिर भी थोड़ी सी लगाम खींच कर रख। जी माँ जी। मोहन अपनी सौतेली माँ को परेशान करने का कोई भी मौका नहीं छोड़ता। जब वो दोपहर में आराम कर रही होती तो वो तेज आवाज़ में रेडियो चला देता। अगर देवकी खाना बनाती तो वो उसके खाने में ज़्यादा नमक और मिर्च डाल देता। मोहन, तुम्हारे पेपर शुरू होने वाले हैं। लाओ दिखाओ स्कूल में तुम क्या करते हो। और कोई बात समझ में ना आए तो तुम मुझसे भी पूछ सकते हो।
आप जाकर अपना काम करो, मुझे पढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, मुझे पढ़ना आता है।
बेटा, ये आप किस तरीके से बात करते हो? आपको नहीं पता बड़ों से कैसे बात की जाती है? ये तो गलत बात है।
तुम यहाँ काम करने के लिए आई हो, मुझे शिक्षा मत दो।
और इस तरह मोहन कभी भी देवकी की बेइज्जती कर देता। जब भी मोहन के पापा आते, मोहन बिल्कुल अच्छा लड़का बन जाता। उसके पापा को जरा भी नहीं लगता कि मोहन देवकी के साथ में बदतमीजी करता है और ना ही देवकी कभी मोहन की कोई शिकायत सोमनाथ से लगाती। इस बार सोमनाथ छुट्टियाँ आया तो
मोहन बेटा, कैसे हो तुम? और तुम्हारी पढ़ाई कैसी चल रही है? और नई माँ के साथ तुम्हारा व्यवहार कैसा है?
बाबा वो अच्छी है, मैं उनका सारा कहा मानता हूँ और उन्हें कभी परेशान भी नहीं करता। आप चाहे तो पूछ लो।
मेरा प्यारा बेटा, तुम बहुत समझदार हो, इसी तरह ही राज़ी खुशी रहा करो।
फिर वो देवकी से बात करता है।
देवकी, तुम्हें मोहन परेशान तो नहीं करता?
नहीं नहीं, वो ऐसा कुछ नहीं करता, बड़ा समझदार बच्चा है। फिर सोमनाथ सोचता है कि देवकी और मोहन को कहीं घुमा लाता हूँ।
माँ, मैं मोहन को घुमाकर लाता हूँ, देवकी को भी साथ ले जाता हूँ।
हाँ बेटा, ले जाओ, वो भी थोड़ा बाहर घूम आएगी। और सोमनाथ देवकी और मोहन को लेकर घूमने के लिए चला जाता है। वहाँ पर मोहन घोड़े की सवारी करने की जिद करता है।
बाबा मुझे घोड़े की सवारी करनी है। देखो सब बच्चे घोड़े की सवारी कर रहे हैं।
अब तुम अभी छोटे हो, तुम वहाँ झूले पर झूलो।
नहीं बाबा, मुझे घोड़े की ही सवारी करनी है।
कोई नहीं करने दो, सब बच्चे कर रहे हैं, घुड़सवार अपने आप देख लेगा।
ठीक है, तुम कहती हो तो मैं इसको सवारी करने देता हूँ।
मोहन को ये बात बहुत बुरी लगती है कि बाबा ने उसके कहने पर हाँ नहीं की, पर सौतेली माँ ने कहा तो बाबा ने हाँ कर दी। फिर मोहन अचानक ही घुड़सवार के हाथ से लगाम खींचकर घोड़े को दौड़ा देता है। सामने देवकी खड़ी होती है और वो घोड़े को देवकी से टकरा देता है। देवकी गिर जाती है और पास पड़े हुए पत्थर पर उसका सिर लगता है, जिससे उसके सिर से खून निकलने लगता है।
मना किया था ना कि घुड़सवारी नहीं करनी? देखो, देवकी को कितनी चोट लग गई है। चलो अब घर चलो, जाकर मम्मी की मरम पट्टी करेंगे।
उसने जानबूझकर नहीं किया, वो बच्चा है, इस तरह मत डांटो।
घर आकर सोमनाथ देवकी के सर से खून साफ कर कर वहां पर पट्टी कर देता है। मोहन को यह बात भी बहुत बुरी लगती है और फिर सोमनाथ की छुट्टियां खत्म हो जाती हैं। वो वापस अपने काम पर चला जाता है और एक दिन देवकी किचन में काम कर रही होती है।
उस दिन बड़ी बाबा के आगे अच्छी बन रही थी ना, अभी बताता हूँ।
फिर वो देवकी के कमरे से तेल की बोतल उठा लाता है और किचन के दरवाजे पर डाल देता है। देवकी जैसे ही काम करके किचन से बाहर आती है, उसका पैर तेल पर फिसल जाता है और देवकी बहुत तेज से सर के बल रसोई में गिर जाती है, जिससे उसे काफी चोट आती है। ये देख मोहन घबरा जाता है और वहां से भाग जाता है। मोहन को वहां से भागते हुए देवकी देख लेती है और देवकी के चीखने की आवाज सुनकर सोमनाथ की माँ और काजल भी वहां जाती है। अरे अरे देवकी, तुम कैसे गिर गई? माँ आप रुक जाओ, यहाँ पर तेल गिरा हुआ है, आप भी फिसल जाओगी। अरे दीदी, आपको तो बहुत चोट लग गई है, चलो आराम से उठो, मैं आपको आपके कमरे में ले चलती हूँ। हाँ, लगता है मुझे काफी चोट आई है, पर तुम गिरी कैसे? वो माँ, शायद मुझसे तेल गिर गया था और मैंने ध्यान नहीं दिया और मैं फिसल गई। देवकी, ध्यान से काम किया करो। और फिर काजल डॉक्टर को बुलाती है और डॉक्टर देवकी की मरहम पट्टी करते हैं। फिर वक्त ऐसे ही निकल जाता है और मोहन बीस साल का हो जाता है। सोमनाथ भी वापस इंडिया आकर रहने लग जाता है। एक दिन उनके कुछ दोस्त घर आते हैं और देवकी उनके लिए खाने पीने का सामान लेकर मोहन के कमरे में जाती है।
कितनी बार कहा है आपसे कि जब मेरे दोस्त हैं, ऐसे मुंह उठाकर मेरे कमरे में मत आया करो। अरे यार, तुम ये किस लहजे में बात कर रहे हो भाई? अरे छोड़ यार रवि, ये इसी के लायक है, ये मेरी सौतेली माँ है।
देवकी चुपचाप वहां पर खाना रखकर चली जाती है। ये वार्तालाप बाहर खड़ा सोमनाथ सुन लेता है। वो मोहन को डांटने जा ही रहा होता है कि देवकी उसे रोक लेती है। अभी उसके दोस्त कमरे में है, आप वहां मत जाओ।
देवकी, तुमने कभी मुझे बताया नहीं कि वो तुम्हारे साथ कितनी बदतमीजी से बात करता है।
वो छोटा है, वक्त आते आते उसे अक्ल आ जाएगी।
नहीं देवकी, जो गलत है वो गलत है। उसने तुम्हारे साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया।
और उसके बाद मोहन का फोन आता है। वो फोन सुनने के लिए बाहर आता है। वो फोन में इतना खोया होता है कि उसे पता ही नहीं चलता कि वो सीढ़ियों से नीचे गिरने वाला है। देवकी देख लेती है और मोहन को पीछे की साइड धक्का देती है, जिससे देवकी का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। सोमनाथ एम्बुलेंस बुलाता है और देवकी को हॉस्पिटल लेकर जाना पड़ता है। हॉस्पिटल में देवकी को सिर में काफी चोट आई होती है और उसका एक हाथ भी टूट जाता है। देवकी के होश में आने के बाद।
देवकी, अब तुम्हें कैसा लग रहा है? तुम्हें काफी चोट आई है, जरा आराम से हिलना। तुम्हारा हाथ टूट गया है। डॉक्टर ने तुम्हें कंप्लीट रेस्ट बोला है।
मोहन, मोहन कहाँ है? उसे तो चोट नहीं आई ना?
तुम किस मिट्टी की बनी हो देवकी, उसकी वजह से ही तुम्हें इतनी चोट आई है और तुम उसी की फिक्र कर रही हो।
वो मेरा बेटा है। हर माँ को अपने बच्चों की फ़िक्र होती है। बताओ ना, मोहन तो ठीक है ना?
हाँ वो बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर ने तुम्हारी दवाइयाँ लाने को बोला था तो वो तुम्हारी दवाइयाँ लेने गया है।
मोहन दरवाजे के पास खड़ा होकर देवकी और सोमनाथ की बातें सुन रहा होता है। उसे अपने ऊपर बहुत गुस्सा आता है। वो बचपन से अब तक के अपने सारे अत्याचार जो उसने देवकी के ऊपर किए थे याद आ जाते हैं। फिर वो कमरे में जाता है और
माँ, मुझे माफ़ कर दो। मैंने बचपन से आज तक तुम्हारे ऊपर बहुत अत्याचार किए, पर तुमने कभी उफ तक नहीं की और ना ही पिताजी से मेरी कोई शिकायत की। तुम सच में एक बहुत अच्छी माँ हो। मैं अपने हर अत्याचार के लिए आपसे माफ़ी माँगता हूँ। माँ, मुझे माफ़ कर दो। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो।
रोते हुए देवकी के पैर पकड़ लेता है। मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है। मोहन, मैं शुरू से जानती थी कि तुम एक अच्छे लड़के हो और मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ।
माँ, मुझे माफ़ कर दो।
तुमने मुझे माँ कहा, यही मेरे लिए बहुत है। आज मैं बहुत खुश हूँ मोहन। आ आ बेटे, मेरे गले लग जा। तूने मुझे माँ कहा, आजा। और सोमनाथ ये सब देखकर अपने आँसू पोंछने लगता है।